अब यूपीएससी की तैयारी के लिए दिल्ली या इलाहाबाद आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Civilsdaily कराने जा रहा है आपकी प्रिपरेशन सीधी यूट्यूब क्लासेस के माध्यम से, जहां हम लेकर आ रहे हैं डेली बेसिस पर करंट अफेयर्स और स्टैटिक पोर्शन के टॉपिक्स, Prelims, मेंस और इंटरव्यू को मद्देनजर रखते हुए तमाम वीडियो लेक्चर्स और मेंटरशिप गाइडेंस, वो भी बिल्कुल निशुल्क। हम अपना टाइम इन्वेस्ट करते हैं ताकि आप अपना कीमती वक्त सही जगह, सही डायरेक्शन में इस्तेमाल करें। Press the bell icon and subscribe to our channel to follow hashtag CDrituals.
नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं सिद्धार्थ, आपका मेंटोर, स्वागत करता हूं Civilsdaily के इस यूट्यूब क्लासेस पर, जहां आज हम बात करेंगे यूपीएससी Prelims और मेंस से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट एंड रेलेवेंट टॉपिक पर from the Hindu editorial and op-ed section. तो दोस्तों, आज इस चर्चा में आगे बढ़ने से पहले मैंने कल कुछ क्वेश्चंस दिए थे आपको अटेम्प्ट करने के लिए MCQ के थ्रू, और यहाँ पे जो ग्रीन कलर का जो हाईलाइट मैंने किया है that is the correct answer. Few of you have already commented your right answer, few of you have not. जिनका सही है congratulations, you guys are moving in the right direction. और जो अभी भी घबरा रहे हैं, शर्मा रहे हैं या झिझक रहे हैं, uh, उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ um, कुछ टाइम के लिए ये घबराना और शर्माना छोड़ दीजिए, because these are important things wherein आपको प्रैक्टिस, डेली प्रैक्टिस होगी अगर इन क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करेंगे तो। Okay, and these are very very relevant question straight away from the article, from the editorial analysis. ठीक है, ये कहीं से भी रैंडम क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं। ठीक है, um, इसका आंसर सी होगा और लास्ट वाले का डी होगा, ऑल ऑफ the above. और फिर एक मैंने क्वेश्चन पूछा था स्टैंडिंग कमेटी से रिलेटेड, um, जिसका आंसर होगा consultative committee of ministry of finance. Okay, ये मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट वगैरह थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। स्ट्रक्चर um, समझ जाओगे आप तो मामला पूरा समझ में आ जाएगा, अदरवाइज बहुत कंफ्यूजिंग लगेगा आपको। Okay, in case if you guys have any doubt please comment करिए और हम पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन भी शेयर करेंगे। ओके, चलिए moving on to our today's editorial analysis. उससे वहाँ जाने से पहले अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, बेल आइकन प्रेस नहीं किए हैं, तो प्लीज़ अभी अभी प्रेस कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए और राइट हैंड साइड में जो बेल आइकॉन बना है एटलीस्ट उसको आप एक्टिवेट कर लीजिए, so that you receive the notifications on daily basis. ठीक है, let us start. आज का हम तीन Editorial कवर करेंगे। द हिंदू से ही है, एक आपको दिख रहा है सामने the sale that Indian diplomacy, उसके नीचे है the rise of collaborative social impact, and then right hand side में है अमेंडमेंट्स that are unnecessary. ठीक है, um, आज का जो मेजर आर्टिकल है वो है rise of collaborative social impact. ये थोड़ा अच्छा और थोड़ा अलग आर्टिकल है। ठीक है, but we will discuss here the sale that diplomacy stated here. Okay, जूम इन मैं कर देता हूँ इसमें and then we will focus on this article. Okay, so दोस्तों ये जो आर्टिकल है, this is a combination of last week मैंने दो तीन दो Editorial कवर किए थे, एक एशियन एशियन कंट्रीज से रिलेटेड और दूसरा था चाइनाज चाइना का जो इनिशिएटिव है, चाइना का रोल है जो जियो पॉलिटिक्स और उसका इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से रिलेटेड, ये दोनों का मर्ज है। और ये जो ऑथर हैं, he is he was an ambassador in in Russia, sorry. So D B Venkatesh Verma, ये खुद एक ब्यूरोक्रेट, एक आईएफएस ऑफिसर रह चुके हैं। सो, इन लोगों के जो आर्टिकल्स होते हैं वो कब काफ़ी ग्रिपिंग होते हैं, थोड़ा सा एक अलग नैरेटिव, एक अलग पर्सपेक्टिव होता है, ठीक है। सो, हम की हाईलाइट्स देखेंगे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। ओके, नाउ ये एक India's Maritime और बॉर्डर से रिलेटेड मामला है पूरा, ठीक है। जीएस पेपर टू का पार्ट है, grouping and agreement involving India's और affecting India's interest, paper three में भी आएगा ये, ठीक है। सो, जैसा कि मैंने कहा, this is totally based on Eurasia's security. Eurasia बोले तो यूरोप एंड एशिया, ठीक है। ऐसे कुछ लैंड बाउंड्रीज डिवाइडेड नहीं है कि ये यूरेशिया है, ठीक है, कुछ बॉर्डर्स नहीं डिवाइडेड हैं, but it's just it's Europe and Asia, ठीक है। ये सारी पॉलिटिक्स अब यहाँ चल रही है, जितनी भी अब डेवलपमेंट्स हो रही हैं, because the Indo Pacific region, अगर आप मैं मेरे पास यहाँ मैप को मैं देख सकता हूँ, हाँ, सो बेसिकली इस साइड है ये हमारा इंडिया इधर हो जाएगा, ये पूरा इंडो पैसिफिक रीजन हो जाएगा, ठीक है। ये और एक इस साइड ये हमारा साउथ चाइना सी वाला एरिया जो है, ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है। और this is like ये आज के ज़माने का कोल्ड वॉर है, ठीक है, ये आज के ज़माने की बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजंस हैं related to territorial boundaries, related to maritime security and doctrine, ठीक। सो इन्होंने क्या कहा है इस पूरे आर्टिकल में, इन्होंने ये कहा है कि इंडिया का रोल, इंडिया का स्टैंड अब बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है। मैं मेरे Editorial का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पे हमने डिस्कस किया था कि बिल्ड बैक बेटर जो जो बाइडन साहब की जो पॉलिसी है, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया है, और चाइना के जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है और दोनों का जो ऑब्जेक्टिव है वो हमने डिस्कस किया था, ठीक है। इंडिया के पर्सपेक्टिव में क्या था, ठीक। तो जब भी हम फॉरेन से रिलेटेड कुछ बात कहेंगे, इंटरनेशनल से रिलेटेड जब कोई भी बात होगी, कोई भी मुद्दा होगा यूपीएससी में, तो वहाँ ज़रूरी है इंडिया का स्टैंड क्या है, ठीक है, मेंशन करना ही करना है। अदरवाइज यूपीएससी को इस टॉपिक को इंक्लूड करने में कोई और वजह नहीं है। हमारा क्या रोल है, हमें क्या हानि पहुंच सकती है, हमारा क्या फ़ायदा हो सकता है, ठीक है।
हमारे बिजनेस टर्म्स कैसे हो सकते हैं। ये एक सोल मुद्दा है, तो याद रखिएगा जब भी आप मेंस आंसर लिखोगे तो इंडिया को पर्सपेक्टिव रख के आप ये सारी चीज़ें मेंशन करोगे कि what are the key challenges, key takeaways and suggestions, way forward, ठीक है। तो सबसे पहले मुद्दा हम यही समझते हैं कि जो हमारी Maritime Security है, ठीक है, उसको स्ट्रेंथन करना है हमें, ठीक है, चाहे वो इंडो पैसिफिक एरिया हो, चाहे साउथ चाइना सी हो, इसको हमें मजबूत करना। मजबूत कैसे होगा? गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है, एक सिक्योरिटी इनिशिएटिव लॉन्च किया जिसका नाम सागर है। ऑलरेडी हम सबको पता है, strategy the security growth and all India region, ठीक। और भी कई सारे इनिशिएटिव्स हैं जिसको अगर आप चाहें तो अपने नॉलेज के लिए मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि सर ये सारी इनिशिएटिव्स हैं the government has recently launched to tackle the maritime challenges, maritime security challenges, okay. यहाँ पे इन्होंने एक फोकस ऑन यूरेशिया बोला है, दूसरा बोला है वेयर यूएस स्टैंड, ठीक, और तीसरा बोला है be assertive about the rights. इस आर्टिकल पे हम अभी आएंगे। Let's check out something very important here, blue economy. Okay, blue economy is related to maritime security. When we talk about blue economy, ठीक है, blue is like water, ocean, and economy is again the the business, the trade, the security and everything. Okay, अगर आपको मेंस में ऐसा क्वेश्चन आ भी जाता है कि write a short note on blue economy, तो घबराने की बात नहीं है, लॉजिक समझिएगा। Blue has always been referred to oceans, पानी, वाटर, ओके, ग्रीन नेचुरल, ये ये यूज इको फ्रेंडली चीज़ें, ठीक है। तो और इकोनॉमी में क्या होता है, is like employment, trade, business, ये सारी चीज़ें, लेबर पार्टिसिपेशन। तो आप आंख बंद करके भी ये इन सारी चीज़ों की कंसर्न्स और इससे रिलेटेड की फीचर्स आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे इस इमेज में मेंशन किया हुआ है smart shipping, okay, an inclusive approach, sustainable fisheries, renewable, COP 26 का भी एग्जाम्पल यहाँ मेंशन कर सकते हैं। So it's totally on your understanding कि आप कैसे पढ़ रहे हैं और वो सारे टॉपिक्स आप इसमें इंक्लूड भी कर सकते हैं, ओके। सो रिसेंटली अभी क्या हुआ था कि um, अजीत डोभाल साहब जो हैं, जिनको इंडियाज जेम्स बॉन्ड भी कहा जाता है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, उन्होंने मीटिंग रखी थी आई थिंक नवंबर में, ठीक है, आसपास के कुछ जो हमारे बॉर्डर कंट्रीज हैं उनके साथ, ठीक। ये मेंशन है Delhi regional security dialogue on Afghanistan ये एक मीटिंग रखी थी, is a part of developing EurAsia strategy, ठीक है, Europe and Asia. India invited, इतने लोगों को उन्होंने इन्वाइट किया था। कौन नहीं आए थे? चाइना और पाकिस्तान, ये लोग ज्वाइन नहीं किए थे intentionally, okay, rest every member they joined, ठीक है। सो और उससे पहले भी पीएम मोदी अगस्त में आई बिलीव उन्होंने यूएनएससी में जो एड्रेस किया था और स्पीच दी थी, उसमें भी Maritime Security की बात की थी उन्होंने। तो यहीं से ये सारा मुद्दा निकल के आता है और एक ये होलिस्टिक आर्टिकल बनता है। इस इस फिगर पे हम अभी आएंगे तुरंत, ठीक है। सो जो आर्टिकल है उसमें मेंशन है बॉर्डर एंड कनेक्टिविटी इशू। तो जो इशू की बात हो रही है वो ये है कि India's partition and the emergence over the past six decades, basically जो जब से भारत आज़ाद हुआ है, पचहत्तर साल हो गए आज़ादी के, और तब से लेके हमेशा एक जियो पॉलिटिक्स, एक लैंड बाउंड्री पॉलिटिक्स और सिक्योरिटी बढ़ती आई है, कभी कम नहीं हुई है, ठीक है। चाहे आप पाकिस्तान को ले लीजिए, पाकिस्तान की जो इन्फिल्ट्रेशन है, जो वो धीरे धीरे लद्दाख वाले एरिया में, कश्मीर वाले एरिया में एंटर कर रहे हैं, पेनिट्रेट कर रहे हैं, अपनी डेली एक्सरसाइज करते हैं, वो कम नहीं हुई है, वो बढ़ती आई है, परसिस्टेंट इंक्रीज है। और इनफैक्ट ये तो है ही, इस इमेज में देखिए, अगर इस साइड ये पाकिस्तान है तो ये इन्फिल्ट्रेशन कोई ना कोई एक्सरसाइज पाकिस्तान करता ही करता है, राइट। और चाइना भी कर ही रहा है। अक्साई चिन वाला एरिया आपको पता है is now administered by China. India claim करता है, लेकिन अब चाइना ने वहाँ पे मिलिट्री एक्सरसाइज शुरू कर दी है, धीरे धीरे पूरा गांव बसा लिया है वहाँ पे, ठीक है। अभी रिसेंटली बात हुई थी किसकी, अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड, जहाँ पे चाइना ने पंद्रह शहरों के नाम, शहर नहीं है, लगभग आठ रेसिडेंशियल एरिया है, आई थिंक तीन चार माउंटेन्स हैं, एक एक रिवर है और एक माउंटेन पास है सेला, ठीक है। तो पंद्रह जगह के नाम चेंज कर दिया अरुणाचल प्रदेश में। मैं उन उस कॉन्वर्सेशन में नहीं जाऊंगा क्योंकि ये भी मैं कवर कर चुका हूं, इसका भी लिंक मैं आपको दे दूंगा। कहने की बात ये है इस पूरे आर्टिकल में कि जो कॉन्टिनेंटल स्ट्रैटेजी है, जो कॉन्टिनेंटल पॉलिटिक्स हो रही है लैंड बाउंड्रीज की, वो इंक्रीज हो रही है। ये कनेक्टिविटी इशू है। अगर हमें ट्रेड करना हो तो फिर हमारा ट्रेड करना मुश्किल हो जाएगा। जब आर्टिकल 370 लागू हुआ था, कश्मीर एब्रोगेट हुआ था, जब एक राज्य से यूटी बना था अभी 2019 में, तो पाकिस्तान नाराज़ हो गया था, कह रहा था कि हम नहीं मानेंगे इस बात को और हम कोई ये ट्रेड करेंगे ही नहीं, कोई भी आ, आ, किसी भी फॉर्म में ट्रेड अब होगा ही नहीं बॉर्डर से।
तो ये एक कनेक्टिविटी इशू है बॉर्डर की वजह से। चाइना में भी वो जो एरिया कवर किए हैं वहाँ से भी तो कनेक्टिविटी इशू है, वहाँ से ट्रेड होगा ही नहीं, ठीक है। और एक टाइम पे तो लगभग आधा एशिया चाइना पे डिपेंड हुआ करता है ना। कोविड से पहले चाइना पे ही डिपेंड, क्योंकि बहुत सस्ते दामों पे रॉ मटेरियल्स मैन्युफैक्चर सब मिला करते थे। आज भी इंडिया में कई सारी ऐसी कंपनीज हैं जिन्हें मैं भी जानता हूँ जो अभी भी चाइना से माल मंगवाते हैं, क्योंकि हमारे पास ऐसी कोई सस्ती यूनिट है ही नहीं मैन्युफैक्चरिंग की, ठीक है। चाइना ऐसा ऐसा दाम, ऐसा प्राइस आपके सामने कोट कर देगा कि आप मैच ही नहीं कर पाओगे यहाँ पे, इतना सस्ता, इतना चीप। इसीलिए लोग वहाँ से मंगवाते हैं रॉ मटेरियल्स, अभी भी मंगवाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स तो भर भर के आते हैं, बॉटल्स भर भर के आते हैं, ठीक है। तो ये सारे बंद हो जाएंगे अगर ये बॉर्डर इशू होगा तो। Okay, so difficulties have arisen in operationalizing the alternative route, the international north south north south transport corridor on account of US hostility towards Iran. ये भी एक मामला था ईरान से लेके, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने यहाँ पे इकोनॉमिक सैंक्शन लगा दिया था जब वो प्रेसिडेंट थे यूएस के। अब जो बाइडन साहब ठीक कर रहे हैं चीज़ों को थोड़े से। He is a Democrat, so he is he is penetrating in these areas, and जो भी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जो उनसे इंटेंशनली uh, जो गलतियां हुई हैं, he is correcting it, but damage has been done. धीरे धीरे चीज़ें ठीक होगी। अभी क्या हुआ है कि रिसेंट अफगानिस्तान को जब तालिबान ने टेक ओवर किया है, so there has been connectivity challenges again, ठीक है। जो चाबहार पोर्ट है हमारा, उसमें कनेक्टिविटी चैलेंज आया है। तो ये यूरेशिया मतलब यूरोप और पूरे एशिया में जो हमारे ट्रेड हो रहे हैं उनमें दिक्कत आने लगेंगी, ठीक है। वंस अगेन वही चीज़ है, कनेक्टिविटी इशू होगा तो फिर दिक्कत होगी, बॉर्डर मतलब बॉर्डर इशू होगा तो फिर ट्रेड में दिक्कत होगी। अब दूसरा क्या है कि वेयर द यूएस स्टैंड्स, ठीक है। देखो अभी जो पूरी की पूरी पॉलिटिक्स है वो एशियन कंट्रीज पे है, ठीक है। अगर मैं इसके पैराग्राफ पे ले आऊँ, यहाँ पे ले आऊँ, तो ये इधर एशियन कंट्रीज आपकी आएंगी, ये सारी लाओस आएगी, मैं इंडोनेशिया आएगा इधर, ठीक है, कंबोडिया वगैरह, ये सारे लोग इधर आएंगे। तो अब जो मेन पॉलिटिक्स है वो एशियन कंट्रीज है। तो बेसिकली अब यूएस चाइना के साथ वैसे तो एक बहुत सारे समिट्स में, बहुत सारे टाइज में एक साथ काम करने का वादा किया है, but there we see very disagreement between these two super powers. Okay, now so the ongoing the ongoing US Russia confrontation um, relating to Ukraine, um, Russia's opposition nature, NATO expansion and border questions, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि रिसेंटली अभी देखा होगा रशिया और यूक्रेन से रिलेटेड और बेलारूस से रिलेटेड कितने सारे इंसिडेंट हुए हैं जहाँ पे रशिया सपोर्ट कर रहा है, रशिया तो यूक्रेन को अनेक्स करने के बारे में सोच रहा है, मतलब ओवरटेक करने के बारे में सोच रहा है। सो, नाटो का एक रोल नेगेटिव सेंस में दिख रहा है कि बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रोल नहीं है नाटो का इसमें। ओके, सो यूएस का स्टैंड यही है कि ढेर सारे अमाउंट वो इन्वेस्ट करे अपने बिल्ड बैक बेटर जो इनिशिएटिव है उसमें, एशियन कंट्रीज़ को वो ढेर सारा फंड करे ताकि वो trade, economic development, infrastructure, land, port, air air airports वगैरह और सी पोर्ट्स वगैरह डेवलप करें, ठीक है, ताकि बाउंड्रीज थोड़ी सी स्ट्रांग हो, फ्रेंडशिप अच्छी हो, ठीक है। इंडिया का स्टैंड, जैसा कि मैंने आपको फिर से कहा कि इंडिया का stand it is very very important. Okay, India is a unique as no other peer country has a severity challenge, both continental भी है और मैरीटाइम भी है। समझ रहे हैं इसके मतलब? इसका मतलब ये है कि इंडिया एक ऐसी कंट्री है जिसके लैंड बॉर्डर चैलेंजेस तो हैं ही, ठीक है, उस साइड पाकिस्तान है ऊपर, इस साइड चाइना है, ठीक है, फिर इस साइड आपका अफगानिस्तान धीरे से आ गया। सो, ये तो है ही, मैरीटाइम डायमेंशंस, मैरीटाइम चैलेंजेस भी है। This is the entire this segment. अगर मैं यहाँ बात करूँ तो ये इमेज है, ये पूरा आपका इंडो इंडो पैसिफिक ये रीजन है। इस साइड अगर हम आए मैप के तो ये पूरा चाइना, साउथ चाइना सी है। तो दोनों तरफ से एक स्ट्रेटेजिक और बहुत ही लुक्रेटिव हमें पॉलिसी बनानी पड़ेगी, ठीक है। We would need to acquire strategic vision to play and deploy necessary resources or to pursue continental interest without ignoring. ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। पीडीएफ मैंने इसीलिए किया है कि आप पीडीएफ को डाउनलोड करें और डायरेक्ट न्यूज़पेपर से ना पढ़ें, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। सो इससे क्या होगा कि भाई इंडिया को सबके साथ संबंध बना के रखने हैं। अब रशिया और यूएस के बीच में तो चलता रहता है, यूएस चाइना के बीच में चलता रहता है, लेकिन इंडिया का रशिया के साथ संबंध बहुत अच्छा है, ईरान के साथ संबंध बहुत अच्छा है, अफगानिस्तान के साथ बहुत संबंध अच्छा था। तो हमें भाई अपना भी तो देखना पड़ेगा, right. So the collective security organisation treaty इनके साथ, E A E U, S C O, ठीक है, ईरान, रशिया, इन सब के साथ हमें अच्छा पार्टनरशिप, स्ट्रेटेजिक रिलेशन मेंटेन करना पड़ेगा। ओके, आई थिंक ये ओवर हो गया होगा। यस, uh, तो मैं आर्टिकल पे आता हूँ। So this is how The entire yellow part which I have mentioned here, ये ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर लिया है। आप वीडियो पॉज करके आप 10-15 सेकंड देख सकते हैं क्या है, otherwise all the things has been discussed properly. In case if you have any questions उस पर कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तब तक हम अपने अगले आर्टिकल पे आते हैं और ये है आज का सबसे ज़बरदस्त आर्टिकल। ज़बरदस्त इसलिए है because ये एक स्टेप है towards eliminating all social barriers, social impact जितने भी हो रहे हैं उसको हेल्प करने का। So the rise of collaborative collaborative for social impact, ठीक है। The emphasis on inclusion, equity, justice, formal collaboration. तो बेसिकली ये एक कोलैबोरेशन की बात कर रहे हैं। किन की? एक रिपोर्ट आई थी 2020 में, विटस्पैन ग्रुप ने एक रिपोर्ट रिलीज की थी, फिलेंथ्रोपिस्ट Collaborative, ठीक है। यहां पे क्या है, इसका मतलब ये the power of many. Power of many मतलब कि जितने भी Collaboratives हैं, it could be NGOs, it could be pressure groups, it could be a government organisation और it could be private entity, okay, कुछ भी हो सकता है। यहां देखो, यहां लिखा हुआ है that examine alliance between development sectors, funders, non government organisation and government. It could be anybody, ठीक है। बस वो कोलैबोरेट करने चाहिए। और कौन कोलैबोरेट कर सकता है? जो अपने अपने फील्ड में बहुत माहिर हो, जिनके पास लोग हों, जिनके पास वो कैपेसिटी हो, करने की इच्छा हो, सबसे बड़ी बात, और फंड्स हो, ठीक है। दो stakeholders bet that their combined funding and skill assets would make an impact greater than the sum of their part. समझ में आ रही है इसका मतलब? उनका कहने का मतलब ये है कि अगर एक साथ वो जुड़ जाते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट, एनजीओ और Collaborative और प्राइवेट कंपनीज अगर एक साथ जुड़ जाते हैं, तो उनकी जो स्किल सेट है, उनका जो एजेंडा है, उनका जो मोटिव है, वो टेन टाइम्स, ट्वेंटी टाइम्स बड़ा है उनके कलेक्टिव पैसों से। ऑफ कोर्स वो है, ठीक है। और वो टेन टाइम्स, ट्वेंटी टाइम्स अच्छा डेवलपमेंट कर सकते हैं हमारे समाज में, हमारे सोसाइटी में, ठीक है। तो कोविड के सिचुएशन में कुछ ऐसा देखा गया कि कुछ कंपनीज हैं, जैसे कि Covid Action Collab, India Protector Alliance, the Future of Impact Collaborative and the Coalition for Women Empowerment. ये कुछ ऐसे Collaboratives हैं, कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं जिन्होंने वादा किया एक साथ मिलकर काम करने का, और ना कि कोविड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का, बल्कि जो हमारी सामाजिक स्थिति और आर्थिक स्थिति है उसको भी इम्प्रूव करने का थोड़ा मोड़ा इन्होंने साहस दिखाया और आगे बढ़े ये।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे पॉइंट नंबर जो है ये है third, most focus on implementing social programs and mobilising funding. ठीक है, this funding could be from anywhere, foreign funding भी हो सकती है, गवर्नमेंटल फंडिंग भी हो सकती है, and it could be from any religious body as well, कुछ भी। ठीक है, लेकिन एम क्या था? एम ये था कि implementing social programs and mobilising funding. ठीक है, स्वास्थ्य for instance has created a one stop telemedicine portal. याद रखिएगा, ये आपके मेंस के आंसर में आप एज एन एग्जाम्पल मेंशन कर सकते हो अपने थियरी को जस्टिफाई करने के लिए। For example, since he has written implementation of social programme mobilising funding, तो हवा में तो नहीं है ये, तो आप प्रूव कर रहे हैं तथ्यों के साथ कि भैया स्वास्थ्य एक ऐसी संस्था है जहां पे एक one stop telemedicine portal implement किया था, जहां पे एसीटी ग्रांट्स एक पूल फाइनेंसिंग रिसोर्सेज का काम किया था ताकि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड चीज़ों पे इनोवेशन पे काम हो। अच्छी बात है। ठीक है, आप ये देखिए फोर्थ पॉइंट जो है, the collaboratives are also mobilising greater funding. Annual budget तेरह collaboratives का 2019 से 50 लाख से 50 करोड़ हो गया। बहुत बड़ा मुद्दा, बहुत बड़ी चीज़ है एक्चुअली। ठीक है, in comparison the multi year financing commitment for the eight collaborative range for इतना। ठीक है, मतलब जितने ज़्यादा आप Collaborative जुड़ते जाएंगे, जैसे कि ये कंपनीज हैं इंडियन प्रोटेक्टर अलायंस, और उतनी ज़्यादा फंडिंग इकट्ठी होती जाएगी, तो रीच इनकी बढ़ती जाएगी। रीच मतलब कि बहुत रिमोट एरियाज में भी ये जाके सामाजिक सुधार कर सकते हैं और जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको टैकल कर सकते हैं, एटलीस्ट एक शुरुआत तो कर सकते हैं, right. So the new generation of collaborative increasing focused on marginalised communities, ठीक है, such as informal waste picker, frontline workers and migrant labours. बहुत ही सही जगह पे इन्होंने हथौड़ा मारा है और तभी हमारा समाज थोड़ा सा बदलेगा, सुधरेगा। कब? जब इन मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ को ध्यान में रखते हुए, मद्देनज़र रखते हुए हम कोई भी पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करेंगे। ठीक है, और वो कौन कौन से हैं मार्जिनलाइज्ड? ठीक है, हम किसी रिलीजियसली मार्जिनलाइज्ड लोगों की बात नहीं कर रहे हैं, just those people who are not socially financially stable, they are literally weak. ठीक है, कौन कौन है? इनफॉर्मल वेस्ट पिकर, कूड़ा उठाते हैं आपके घर में रोजमर्रा आते होंगे, कूड़ा उठाते होंगे। ठीक है, फ्रंट लाइन वर्कर्स, जो नर्स हैं, जो स्टाफ लोग हैं, पुलिस कर्मचारी हैं, और भी कई सारे ऐसे फ्रंट लाइन वर्कर्स होंगे जो कि बिल्कुल अनहर्ड होंगे, सुने भी नहीं होंगे आपने, वो लोग काम करते हैं ऐसे। माइग्रेंट लेबर्स, ओके, प्रवासी मजदूर जो कि मतलब इतने फ्लेक्सिबल हैं, मतलब सिचुएशन के हिसाब से वो चलते हैं, ठीक है। सबने देखा था कोविड के टाइम पे माइग्रेंट वर्कर्स की हालत, ठीक है। मैं आपको ये दिखा देना चाहता हूँ, ये जो लोगो है ये jan Sahas, people's courage for change, इसी की हम बात कर रहे हैं। और अभी मैं आपको बताता हूँ, ये बेसिकली आई थिंक मैं बताना भूल गया था, GS paper two management of social sector, ये एनजीओ से रिलेटेड है, इसको आप देख लीजिएगा वीडियो पॉज करके। और सो बेसिकली क्या हुआ, इन्होंने एनजीओ है जो जनसहस, इन्होंने एक सर्वे करवाया, ठीक है। और जब सर्वे की रिपोर्ट आई तो बेसिकली सर्वे क्या था, लगभग तीन हज़ार एक सौ छियानवे माइग्रेंट वर्कर्स को इन्होंने इंटरव्यू किया, ठीक है। बहुत शॉकिंग सर्वे है ये, तीन हज़ार लगभग बत्तीस सौ मान लो आप, बत्तीस सौ माइग्रेंट कंस्ट्रक्शन वर्कर को इन्होंने इंटरव्यू किया और ये पाया कि 90% percent of them have lost their income source Covid time पे, लॉकडाउन टाइम पे। और आप यकीन नहीं करेंगे, बासठ percent, sixty two percent out of बत्तीस सौ माइग्रेंट वर्कर्स को पता ही नहीं है कि गवर्नमेंट की कौन सी इमरजेंसी असिस्टेंट प्रोग्राम चल रही हैं। क्या फ़ायदा है ना फिर प्रोग्राम इंप्लीमेंट करने का, फिर कोई मतलब ही नहीं है। जब इन तक बात पहुंच ही नहीं पा रही है तो फिर कोई मतलब नहीं है। तो NGOs, pressure groups, civil society एक ही जरिया है कि सरकार की नीतियों निर्माण को इन तक पहुंचाया जाए। एनजीओ, सिविल सोसाइटी और प्रेशर ग्रुप्स इतने रिमोट एरियाज में और घर घर में बसे हुए हैं, इनकी पहुंच है कि गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को, इनकी स्कीम्स को उन तक पहुंचा सके। और इस रिपोर्ट में ये देखा गया है कि बत्तीस सौ में से बासठ सौ, आधे से ज़्यादा को तो पता ही नहीं है कि हमारे लिए कोई स्कीम भी है सरकार ने निकाल कर रखी है। ये आश्चर्य करने वाली बात है। और इस पे हमारे जो भी स्टैटिस्टिक्स हैं, जो रिपोर्ट्स हैं, जो पब्लिश करते हैं, बहुत ध्यान देना चाहिए इस पे। इंडिया में लगभग एक सौ पचासी मिलियन माइग्रेंट वर्कर्स हैं, एक मिलियन में दस लाख, समझ रहे हैं आप, दस लाख मतलब कि एक सौ चालीस इंटू दस, एक सौ चालीस मिलियन, एक मिलियन में ten lakh, so it's like huge amount of quantity population हमारे जो इनफॉर्मल सेक्टर में है। जो इनके फाउंडर हैं आसिफ शेख साहब, he is the founder of Jan Sahas, concluded that कि जो uh, ये जो प्रॉब्लम है और ये जितनी सारी सिचुएशंस है वो एक एनजीओ नहीं कर पाएगा। एक एनजीओ के लिए बहुत बर्डन है, सरकार तो है नहीं एनजीओ, राइट। लेकिन अगर ऐसे ही कई सारे Collaboratives मिलके सामने आए तो हाँ, एक एक लेवल तक ये चीज़ें कम हो सकती हैं और सामाजिक आर्थिक व्यवस्था थोड़ी सी सुधर सकती है, ठीक है।
More than 40 community-based organizations, 25 companies including uh, industry association and 3 state government have partnered with MRC. ठीक है, MRC um, एक ग्लोबल नेटवर्क प्रोग्राम है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिनके साथ मिल के एक एक सीधा गोल है कि to get facilitate and relief of more than 10 million migrants. ठीक है, 2000 सिंस 2000, ये थोड़ा सा jan Sahas अपने बारे में बता रहे हैं कि 2000 से लेके since 2000 Jan Sahas has work to end commercial sexual exploitation and forced labour. ठीक है, focusing on migrant workers, socially excluded communities. ठीक है, जैसे दलित हो गए और भी छोटी जात हो गए, जो लोग बेचारे वो एक्सक्लूड हो जाते हैं, इनफैक्ट लोग इनको तो जॉब भी नहीं देते हैं। ठीक है, 90% of Jan Sahas staffs come from community it serves. कितनी बढ़िया बात है। ठीक है, ये ये उनको ही एम्प्लॉय कर रहे हैं जो कि खुद एक कम्युनिटी से एक्सक्लूड किए गए हैं। Very good. Jan Sahas has has could hence draw on a deep trust of relationship of MRC. To ensure alignment of MRC stakeholder, इन्होंने एक नॉन नेगोशिएबल गोल किया है। नॉन नेगोशिएबल गोल क्या है कि such securing a minimum wage for migrant worker and ending exploitation of female workers. इनके बहुत अच्छे विचार हैं, बहुत नेक हैं, और इनको अगर फंडिंग मिलेगी और इनको अगर Collaborative धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे तो I am sure they will do it because they have proved in the past. कैसे? 2000 में यहाँ पे बताया गया है। ओके, सो ये है इनकी पूरी फैमिली, नो jan Sahas करके। You can also visit their portal. So जैसे um, हम हम कुछ स्कीम्स होते हैं, कुछ एनजीओज होते हैं, ठीक है, कोई ऐसी संस्था होती है जिसको हम ये अपने मेंस के आंसर में हम लिख सकते हैं। ठीक, बहुत जैसे um, कई सारे एनजीओज हैं, मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ उनका नाम, लेकिन आपने मेंशन किया हुआ है, आप कर सकते हैं उनका नाम, और you can then I mean direct your answer कि ऐसा हमें करना चाहिए और इसके लिए ये एक एग्जाम्पल है। ठीक है, तो जैसे हमने यहाँ डिस्कस किया कि अगर कमर्शियल सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन को ख़त्म करना है, फोर्स लेबर को ख़त्म करना है, तो एनजीओज का पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है और jan Sahas ने ऐसा करके दिखाया है। ठीक है, तो ये एक एक राइज ऑफ Collaborative एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था जो कि हम सबको समझना चाहिए, and this is what the article is has been talking about. Okay, next मैं इसमें आप वीडियो पॉज करके ये पूरा आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, ये मैंने आपके लिए ही मेंशन किया हुआ है। And this is the same thing which I just told you in in the presentation. Okay, you can pause here and you can read it about, else कोई दिक्कत नहीं है इसमें। जो मेन इंपॉर्टेंट था, इनका क्या एम्फेसिस था, equity, justice and formal collaboration, India social sector. ठीक है, that's it.
चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं इस वाले आर्टिकल पे जो कि है अमेंडमेंट्स दैट आर अननेसेसरी। ठीक है, why a national database of registered birth and death is not required. इसको समझने के लिए हम अपने इस आर्टिकल पे आते हैं। ठीक है, national database registered birth and death, इसका कंटेक्स्ट क्या है? सो रिसेंटली भारत सरकार ने ये कहा है कि RBD, जिसको हम कहते हैं registration of births and death act 1969, इसको हम अमेंड करेंगे और अमेंड करके जो जितनी भी बर्थ और डेथ से रिलेटेड एजेंसीज हैं उनको हम एक साथ करेंगे, सो that एक, एक इंक्लूसिव, एक होलिस्टिक डेटा तैयार होगा। ठीक है, one major proposal is to prepare a national database registered birth and death. ठीक है, ये प्रपोजल है और ये ऑब्जेक्टिव भी है। ठीक है, objective could be more than one, but this is the main objective and the main proposal कि एक नेशनल डेटाबेस होना चाहिए। ठीक है, this is intended to be used to update for every birth and death. ठीक है, the database created in accordance with many other laws, जैसे NPR, national population register, voter list, Aadhaar database, ये सब इसमें आएंगे, मेंशन होंगे। ठीक है, ये जीएस पेपर वन, पेपर टू से रिलेटेड है, पॉपुलेशन इश्यूज एंड हेल्थ से रिलेटेड है। ये एक इमेज मैंने लगा रखी है कि repository of data, a look at the 1969। इसमें जो क्या है, द वन अमेंडमेंट सेज कि जो chief registrar appointed by the state is to maintain the unified database at the state level, ठीक है, and integrate it with data at the national level. तो जो चीफ रजिस्ट्रार होंगे उनका बहुत बड़ा रोल रहेगा इस नेशनल डेटाबेस को इम्प्लीमेंट करने में और ऑर्गेनाइज करने में, क्योंकि ये राज्य सरकार इनको अपॉइंट करेगी और यही मेंटेन करेंगे सारी चीज़ें स्टेट से डेटा इकट्ठा करके और नेशनल लेवल तक का डेटा बनाने में, which registrar general of India maintains. Okay, if implemented the centre could use and data to update national population register. Okay, हम ये देख लेते हैं कुछ अमेंडमेंट्स इसमें जो प्रपोजल दिया गया है, ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, right. Chief registrar to maintain unified data, registrar general of India maintain करेंगे, और किस में आता है ये, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में। ठीक है, presently the registration of births and death is done by local registrar appoint by the states. अभी लोकल रजिस्ट्रार कर रहे हैं, आप समझ सकते हैं कि जब लोकल रजिस्ट्रार अपॉइंट हो रहा है तो थोड़ा सा चूक हो सकती है, थोड़ी सी आंकड़े हैं इधर उधर हो सकते हैं, लेकिन इसमें ये इंश्योर किया गया है इस एक्ट में कि पूरे जिम्मेदारी के साथ, रिस्पॉन्सिबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी के साथ ये जो चीफ रजिस्ट्रार हैं वो हर स्टेट उनको अपॉइंट करेगी, अलग अलग होंगे और वो एक साथ मिल के एक registrar general of India maintain करेगी उसकी रिपोर्ट और वो डेटा पब्लिश होगा। Special sub registrar, the appointment of sub special sub registrar in the event of disaster with any all of his power and duties for on the spot registration of that. ठीक है, ये जब भी कोई आपदा आएगी, एक्ट ऑफ गॉड होगा, तो एक स्पेशल रजिस्ट्रार को अपॉइंट किया जाएगा जो कि इन सारे मामलों में एक स्पेशल पावर मिलेगी उनको, ताकि वो रियल टाइम बेसिस पे ये सारी चीज़ें अपडेट करें। ठीक है, इसमें जो प्रपोजल है कुछ अलग सा है। बात इसलिए हो रही है यहाँ पे जो इसका टाइटल है amendment that are unnecessary, basically इन्होंने ये बोला है, मैंने अंडरलाइन भी किया है, आप देख लीजिएगा वीडियो पॉज करके। वैसे बहुत कुछ ज़्यादा इसमें समझने के लिए नहीं, क्योंकि अभी ये प्रपोजल दिया गया है, बहुत सारे आर्टिकल इस पर भी आएंगे आगे चल के, तो हम एक बेसिक ओवरव्यू समझ रहे हैं। इसमें इन्होंने ये कहा है, एक तो हम ये हमारा पर्पस था, आपने देख लिया, रजिस्टर्ड करना बर्थ एंड Deaths को नेशनल डेटाबेस बनाना है। दूसरा पर्पस यहाँ पे ये है कि ये जो एक्ट है, registered birth and death act, maintains that information from the national database would be used to update population register, Aadhaar database, passport database and that the birth certificate issued under this act. ठीक है, कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपको पासपोर्ट बनवाना है, अगर आपको ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना है, इनफैक्ट आधार भी इशू करवाना है या फिर वोटर आईडी करवानी है, स्कूल में एडमिशन भी करवाना है, तो इस नेशनल डेटाबेस मतलब कि RBD एक्ट के थ्रू ये सारी चीज़ें फैसिलिटेट होंगी, क्योंकि उसमें सारी डिटेल्स मेंशन होगी कि कहाँ पे किसका बर्थ हुआ है, कहाँ किसका डेथ हुआ है, कौन से हॉस्पिटल में हुआ, वो सारी एक अलग चेकलिस्ट है जो कभी हम बाद में बात करेंगे, अभी नहीं। ठीक है, तो ऑथर कह रहे हैं कि ये एक अननेसेसरी प्रोविजन है जो ऐड कर रहे हैं। आपको बर्थ एंड डेथ का डेटा अलग रखना चाहिए, आधार को लिंक नहीं करना चाहिए उसमें। सिर्फ आधार को लिंक करने के लिए आप अमेंडमेंट कर रहे हैं, जबकि आपने बोला हुआ है कि जब आप कोई भी बर्थ या डेथ काउंट करोगे, जब लिखोगे तो उसमें आधार नंबर मेंशन कर देना उस बंदे का। इस चीज को करने के लिए अमेंडमेंट की जरूरत नहीं है, लेकिन आप फिर अमेंडमेंट कर रहे हैं। ये वाली लाइन देखिएगा आप, मैंने यहाँ मेंशन की है, सेक्शन एट, ये आपको दिख जाएगा हाईलाइटेड पार्ट, ये वाला, ओके।
ठीक है। So this is how um, they wants the um, the law for each of these database can specify whether the information contained in the birth and death register should be used for a particular purpose. ठीक है। सो, इसका ये बिल बेसिकली कब इंट्रोड्यूस हुआ था? ये बिल 2012 में इंट्रोड्यूस हुआ था और इनका ये भी कहना था कि इसमें तो भाई आप मैरिज रजिस्ट्रेशन भी डालो, ठीक है। अब नाम से ही पता चलता है कि ये national database registered birth and death है, तो क्या ज़रूरत है इसमें आप मैरिज की रजिस्ट्रेशन को डालने की, ठीक है। तो ये पूरा हौच-पौच हो जाएगा, ये डेटा कम, ये खिचड़ी ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। सो um, अब मेन मुद्दा ये है कि आधार है तो आधार हर चीज़ का आधार नहीं हो सकता, राइट। आधार का जो मेन पर्पस क्या था, आधार आने का मेन पर्पस ये था कि जितने भी जो बेनिफिशरीज हैं, जिनके लिए गवर्नमेंट पॉलिसी और स्कीम निकालती है, उनको आधार कार्ड उनका बनवाएं और वो सारे बेनिफिट्स और स्कीम्स उन तक पहुंच रहे हैं कि नहीं, उसका लाभ उठा रहे हैं कि नहीं, उसके लिए आधार बना था, ठीक है। लेकिन अब आधार के मायने बदल रहे हैं, अब वोटर आईडी से उसको लिंक किया जा रहा है, अब नेशनल डेटाबेस रजिस्टर्ड इससे भी उसको लिंक किया जा रहा है। तो हो सकता है आ, इसके पीछे कुछ सॉलिड रीज़न हो सकता है, क्या पता आ, एक सॉलिड डेटाबेस तैयार करने की बात चल रही है, लेकिन जो स्कॉलर्स हैं, जो एडुकेटर्स हैं, रिसर्चर्स हैं, उनका ये कहना है कि इसको लिंक मत करिए, ये एक अननेसेसरी अमेंडमेंट होगी। Okay, it lapse as it was not taken up by the Lok Sabha. 2012 की बात हुई थी जब कांग्रेस गवर्नमेंट थी, तो ये लैप्स हो गया था, लेकिन फिर से इसको इंक्लूड करने का प्रपोजल आया है, फिर से बात चल रही है, ठीक है। So activities relating to births and death have undergone a sea change in the last decade with computerization. ठीक है, लोग अपने अपने कंफर्टेबल कंफर्टेबिलिटी के हिसाब से डेटा एंटर करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए। सॉफ्टवेयर क्या एक्सेप्ट कर रहा है, किस डिज़ाइन से सॉफ्टवेयर बना है, हम कंपैटिबल हैं कि नहीं उस सॉफ्टवेयर के लिए, ठीक है। हमारे अभी भी गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर रिमोट एरियाज में उतना अच्छा नहीं है, लेकिन सॉफ्टवेयर हमें यूज़ करना है। आजकल हमें डिजिटल इंडिया बनना है, हमें पूरी पूरी इकॉनमी को धीरे धीरे रिवैम्प करना है, डिजिटलाइजेशन को हमें फॉलो करना है, ठीक है। तो ये समझना भी ज़रूरी होगा हमारे ऑफिशियल्स को भी, हमारी गवर्नमेंट को भी, और जितने भी लोग एसोसिएटेड हैं, जितने भी स्टेक होल्डर हैं, कि जो चेंज हुआ है कंप्यूटराइजेशन, कंप्यूटर्स के आने से, जो इंटरनेट के आने से जो चीज़ें चेंज हुई हैं, उससे रिलेटेड हमें एक अवेयरनेस भी, एक स्किल परफॉर्मेंस बेस्ड चीज़ें भी समझानी चाहिए, इंप्लीमेंट करनी चाहिए, ट्रेनिंग्स करनी चाहिए, ठीक है, ताकि लोग यूज टू हों। बहुत सारी चीज़ें तो ऐसी होती है कि हम हम डेटा में फीड नहीं करना चाहते, अरे कौन काम करेगा उस कंप्यूटर पर, रहने दो, हम तो ऐसे कॉपी पेन पे काम कर लेंगे, और फिर वहाँ पे ब्रीच हो जाता है, डेटा मैच नहीं होता, डेटा लैप्स हो जाएगा, ठीक है। तो there is a need for updating law to take care of these and future developments, ठीक है। The proposed amendment fall short of this. जब हम अपने भारत में किसी भी पॉलिसी या अमेंडमेंट की बात करते हैं तो अभी भी कुछ ऐसे सेगमेंट्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं और ऑफिसेज हैं जो कि फुल्ली इक्विप्ड नहीं हैं टेक से रिलेटेड, ठीक है। वही पुराना कंप्यूटर है जो नहीं काम करता है और हमारी नॉलेज है उससे रिलेटेड जो कि अपडेट नहीं है। लेकिन ऊपर से जो सोसाइटी है, जो गवर्नमेंट है, वो डिजिटल इंडिया की बात कर रही है, ठीक है। तो आप नया सॉफ्टवेयर तो ले आ सकते हैं, लेकिन जो स्किल उसको चलाने के लिए है वो आपको समझाना पड़ेगा कैसे काम करेगी, ठीक है। इस आलसपने से उठना पड़ेगा कि कौन कंप्यूटर में भरेगा, हम तो पेपर में लिख देंगे। ये एक लैक है और एक लैप्स हो जाएगा, ठीक। सो आई होप आज का Editorial Analysis इंफॉर्मेटिव रहा होगा। सो इन केस अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं, please feel free to comment here and please do not forget to like, subscribe, share and comment, ठीक है। The more you comment the more we actually know कि हाँ आप हमारा uh, चीज़ें समझ रहे हैं, आपको समझ में आ रही है। और अगर आपको लगता है कि हम कुछ चीज़ें इंप्लीमेंट कर सकते हैं, कुछ चीज़ें नई चेंज कर सकते हैं, तो वो भी आप मेंशन कर सकते हैं, because it's all about you, not for us. Okay, so मिलते हैं कल के Editorial Analysis में, तब तक आप अपना ध्यान रखें। जय हिंद।